IndiaTV यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
पाकिस्तान से आज की सबसे बड़ी खबर, सीनेट चुनाव में पाकिस्तानी वित्त मंत्री की हार के बाद इमरान सरकार पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। हार से घबराए इमरान ने आज संसद में विश्वास मत के लिए पेशकश की है। हालांकि विपक्ष ने फ्लोर टेस्ट का बॉयकॉट किया है। विपक्ष ने इसे इमरान सरकार का नाटक बताया है और इस नाटक पर नजर रखने के लिए विपक्ष का सिर्फ एक सदस्य नेशनल असेंबली में मौजूद रहेगा। विपक्ष ने सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का भी ऐलान किया है। सीनेट चुनाव में हार के बाद विपक्षी घेराबंदी से सवाल उठते हैं कि क्या जिस आर्मी के बूते इमरान प्रधानमंत्री बने, उसी आर्मी ने इमरान को आउट करने का प्लान बनाया है। तो यह बड़ी खबर है कि पाकिस्तानी असेंबली में आज विश्वास मत लाया जा रहा है imran khan की ओर से, उनकी सरकार की ओर से, और उसकी वजह है सीनेट की वो इलेक्शन जिसमें पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री रहे गिलानी चुने गए, लेकिन जो वित्त मंत्री थे imran khan के, वो सीनेट के सदस्य नहीं बन पाए। जो टोटल वोट्स थे वो ज्यादा मिले विपक्षी पार्टी को यानी पीपीपी को, और पीटीआई जो कि वहां पर सत्तारूढ़ पार्टी है उसके कैंडिडेट हार गए। तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या इमरान सरकार के पास बहुमत है? क्रिकेटर से पॉलिटिशियन बने imran khan पर पीएम की कुर्सी से आउट होने का खतरा मंडरा रहा है। ऐसे में पाकिस्तानी संसद में इमरान सरकार ने विश्वास मत पेश किया है और संसद के निचले सदन यानी नेशनल असेंबली में विश्वास मत पेश किया गया है। सीनेट चुनाव में इमरान के वित्त मंत्री की हार के बाद फ्लोर टेस्ट होता है। सीनेट चुनाव में पार्टी उम्मीदवार की हार से इमरान सरकार पर संकट बढ़ गया है। विपक्ष ने फ्लोर टेस्ट के बॉयकॉट का ऐलान कर दिया है। इमरान के विश्वास मत में विपक्ष का सिर्फ एक सदस्य मौजूद रहेगा और विपक्ष ने इमरान के विश्वास मत को नाटक बताया है। विपक्षी पार्टियों ने imran khan के इस्तीफे की मांग की है और सरकार के खिलाफ विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव लाने का भी ऐलान कर दिया है। इमरान पर विपक्षी पार्टियों के गठबंधन पीडीएम का दबाव भी बढ़ गया है। दो दिन पहले ही सीनेट चुनाव में इमरान के वित्त मंत्री अब्दुल हफीज शेख को हार का सामना करना पड़ा। इमरान के वित्त मंत्री को पाकिस्तानी संसद के उच्च सदन सीनेट के चुनाव में हार झेलनी पड़ी। इस रिजल्ट को इमरान की पार्टी के खिलाफ बड़ा झटका माना जा रहा है। सीनेट चुनाव में पूर्व पीएम यूसुफ रजा गिलानी ने जीत दर्ज की है और इस चुनाव में विपक्षी पीपीपी ने सत्ताधारी पीटीआई को हरा दिया है। पांच साल की पारी खत्म होने से पहले ही इमरान पर आउट होने का खतरा क्यों मंडरा रहा है, आपको वो भी समझाते हैं। निचले सदन नेशनल असेंबली में इमरान को बहुमत है। सीनेट चुनाव में नेशनल असेंबली के सदस्य ही वोटिंग करते, जैसे यहां लोकसभा और राज्यसभा है उसी तरह से। लेकिन इस चुनाव में इमरान की पार्टी पीटीआई को हार का सामना करना पड़ता है। विपक्षी उम्मीदवार पीपीपी के गिलानी को एक सौ उनहत्तर वोट मिले हैं, जबकि सत्ताधारी पीटीआई के हाफिज शेख को एक सौ चौंसठ वोट मिले। यानी कि जो असेंबली है, लोअर असेंबली है, वहां के लोगों ने जब वोट किया तो कुछ जो इमरान के पार्टी के लोग थे उन्होंने क्रॉस वोटिंग कर दी और यही वजह है कि इमरान के बहुमत पर यानी उनकी सरकार की बहुमत पर सवाल उठाया जा रहा है।
पाकिस्तान में फ्लोर टेस्ट से पहले आज इमरान की पार्टी पीटीआई और पूर्व पीएम नवाज शरीफ की पार्टी पीएमएलएन में भिड़ंत हो गई। दोनों पार्टियों के वर्कर एक दूसरे के सामने आ गए। दोनों पार्टियों में जमकर धक्का मुक्की और मारपीट हुई। पीएमएलएन ने इसे पीटीआई की गुंडागर्दी बताई। पीटीआई वर्कर्स को किराए का गुंडा करार दिया गया। पूर्व पीएम शाहिद खक्कान अब्बासी और पीएमएलएन के नेता मरियम औरंगजेब ने इमरान को चैलेंज किया है, अगर उनमें हिम्मत है तो खुद
हाथापाई हुई पीटीआई कारकुनों और मुस्लिम लीगी।
वो यहाँ मौजूद है, उससे उन्होंने सर में उठा रखे हैं, पीटीआई के झंडे हैं और वो।
मैदान में उतरकर उनका मुकाबला करें। और सीनेट चुनाव में वित्त मंत्री की हार से इमरान सरकार के इकबाल पर सवाल उठ गया है। बताया जा रहा है कि उनकी कुर्सी जाने वाली है, ऐसे में वो घबरा गए हैं। घबराहट में वो खुद को नाकाबिल तक बताने लगे हैं। और हमारे साथ मनीष प्रसाद जुड़ गए हैं, सीनियर एडिटर। मनीष, आखिर ऐसा क्या हुआ कि जो पार्टी है पीटीआई, सत्तारूढ़ पार्टी के लोगों ने क्रॉस वोटिंग कर दी?
अमित, अगस्त 2018 से जब प्राइम मिनिस्टर के तौर पर imran khan ने ओथ ली थी, तब से लेकर अभी तक उनको लगातार विरोध और इसका सामना करना पड़ा था। आप ये समझ लीजिए कि जहां जो भी सत्ता रूढ़ पार्टी है उसको आईएसआई की और पाकिस्तानी आर्मी की पूरी तरीके से शय होती है, लेकिन दरअसल पिछले दिनों ये इक्वेशन बदलती नजर आई और फिर उसके बाद इसका सीधा सीधा असर imran khan के पॉलिटिकल करियर पर दिखाई देने लगा। और यही वजह है कि जब ये सेनेट का चुनाव जब हुआ तो उनके फाइनेंस मिनिस्टर खुद इस पर हार गए और इसी वजह से एक बार फिर से जो अपोजिशन के तौर पर बिलावल भुट्टो, मरियम और साथ में जो फजलुर रहमान है, ये सभी लामबंद हुए अपोजिशन के तौर पर और मजबूती के साथ ये imran khan के सामने खड़े हुए। जब imran khan अगस्त 2018 में उन्होंने ओथ ली थी, उस दौरान भी एक जो उनके खिलाफ जो प्रोटेस्ट था, उनके खिलाफ जो विरोध था वो काफी हाई था और धीरे-धीरे समय पाते हुए ये और बढ़ता गया। और जैसे ही उनकी पार्टी के अपने लोग ही क्रॉस वोटिंग में सामने आए और फिर उनके मिनिस्टर ही इसमें हार गए, तो ये एक पूरी कॉन्फ़िगरेशन और पूरा का पूरा जो आप ये समझ लीजिए कि जो तस्वीर थी वो बिल्कुल साफ होने लगी। और इसी का को देखते हुए फजलुर रहमान और साथ में मरियम, बिलावल भुट्टो,
क्या मनीष, वहां पर जो आर्मी है वो चाहती है कि अब imran khan हट जाए? अगर हटेंगे तो किसको लाने की तैयारी कर रहे हो वहां से?
देखिए दो बातें इसमें समझनी होगी, क्योंकि imran khan एक चेहरा थे उस दौरान, अगस्त 2018 में आपको ध्यान होगा, उस समय वो एक उभरते हुए चेहरे के तौर पे थे और पाकिस्तानी आईएसआई और आर्मी का पूरा सपोर्ट था। लेकिन इस समय तीन अलग-अलग चेहरे हैं, जिसमें फजलुर रहमान, क्योंकि उन्होंने एक बहुत बड़ा जलसा किया था जिसमें करीबन लाखों की संख्या में लोग एक साथ उनके साथ नजर आए थे।
जी, लेकिन इसमें भी शायद हमको देखना यह पड़ेगा कि आखिरकार जो, जो वहां की आईएसआई है या फिर वहां की जो फौज है वो किसके साथ ज्यादा उनका बेहतर साठ गांठ बैठने वाली है, लेकिन इसलिए इंतजार करना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए IndiaTV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें IndiaTV के साथ।